10.9 क्रांतिक कोण तथा पूर्ण आंतरिक परावर्तन, क्रिटिकल एंगल एंड टोटल इंटर्नल रिफ्लेक्शन पिछले क्रिया कलाप की भाती हम एक काज की मोटी सिल्ली लेते हैं तथा लेजर लाइट की प्रकाश किरन का उप्योग करते हुए प्रकाश के अपवर्तन तथा अन्य घटनाओं का अध्यन करते हैं जब काज की सिल्ली से प्रकाश किरन वायू में आती है तब प्रकाश किरन का अपवर्तन सघन से विरल माध्यम में होता है हम अपने क्रिया कलाप में सर्व प्रथम लेजर प्रकाश किरन को अभिलम से शून्य अंश का कोण बनाते हुए कांच की सिल्ली में गमन कराते हैं इसके पश्चात इन बिन्दूओं का अवलोकन करते हैं क्या आप अपवर्थित किरण को देख सकते हैं? क्या कांच से वायू में जाने पर प्रकाश किरण के मार्ग में विचलन हो रहा है? आप शायद देख सकते हैं कि इस सिति में विचलन नहीं होता है इस क्रिया कलाप को हम विभिन आपतन कोण पांच अंश, दस अंश, पंदरा अंश आधी पर दोहराते हैं तथा अपवर्तन कोण का अवलोकन करते हैं आपतन कोण के किसी एक मान के लिए निर्गत अपवर्तित किरण दोनों माध्यमों को अलग करने वाले प्रिष्ट को छूती हुई निकलती है यही कोण उस पदार्थ का क्रामतिक कोण, क्रिटिकल एंगल कहलाता है जब प्रकाष सगन माध्यम जैसे काच से विरल माध्यम वाईउ में प्रवेश करता है तो वह अभिलम से दूर हट जाता है इस इस्थिती में अपवर्तन कोण आर का मान आपतन कोण आई से बड़ा होता है याने की कोण आर बढ़ा है कोण आई से अब यदि आपतन कोण I का मान बढ़ाया जाए तो अपवर्तन कोण R का मान भी बढ़ता जाता है किन्तु आपतन कोण के एक विशेश मान पर एक इस्थिती ऐसी आती है कि अपवर्तन कोण का मान कोण R बराबर 90 हो जाता है इस दशा में अपवर्तित किरण दोनों माध्यमों को अलग करने वाले तल को छूती हुई निकलती है इस विशेश स्थिती को क्रांतिक स्थिती कहते हैं तथा इस स्थिती में आपवर्तन कोण का मान क्रांतिक कोण कहलाता है इसे I.C. या थीटा से वेक करते हैं अता क्रांतिक कोण सघन माध्यम में आपतन कोण का वह मान है जिसके लिए विरल माध्यम में अपवर्तन कोण 90 अंश के बराबर होता है 10.9.1 पूर्ण आंत्रिक परावर्तन अब यदि उक्त प्रक्रण में सघन माध्यम कांच में आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण IC या थीटा से अधिक हो जाए यानि कि I बड़ा हो IC तो अपवर्तन कोण का मान 90 अंश से अधिक हो जाएगा तब प्रकाश विरल माध्यम में वायू में न जाकर सघन माध्यम में कांच में ही नए मार्ग पर जाएगा इस पश्ट है कि यह इस्थिती अपवर्तन की नहीं परावर्तन की है अर्थात जब प्रकाश सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करे तथा उसका आपतन कोण क्रांतिक कोण से अधिक हो जाए तो प्रकाश उसी माध्यम में आंतरिक रूप से परावर्तित हो जाता है इसे पूर्ण आंत्रिक परावर्तन के लिए जरूरी है कि पहला प्रकाश सगन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करें दूसरा आपतन कोण क्रांतिक कोण से अधिक हो 10.9.2 पूर्ण आंत्रिक परावर्तन के उधारण पहला पानी से भरे बीकर में एक खाली परकनली को तिर्चा डुबा कर उसे उपर से देखने पर उसका उपरी भाग इस प्रकार चमकदार दिखाई देता है जैसे कलाई कर दी गई हो इसका कारण यह है कि प्रकाश की केड़ने पानी से चलकर परकनली पर आपतित होती है परकनली के अंदर वायू है अतह प्रकाश कीड़ने सगन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करती है इन में से कुछ कीड़ने ऐसी होती है जिनका आपतन कोण क्रांतिक कोण से अधिक होता है अता ये केड़ने पूर्ण परावर्तित होकर आँख में पहुंचती है जिससे परक्नली का वह भाग चांदी के समान चमकदार दिखाई देता है यदि परक्नली में पानी भर दे तो चमक समाप्त हो जाएगी यह घटना बुलबुलों पर देखने का प्रयास करे दूसरा म्रिक त्रिशना या मरीचिका रेगिस्तान में गर्मी के दिनों में मनुष्य को दूरी पर इस्थित खजूर का व्रिक्ष का उल्टा प्रतिबिम दिखाई देता है जिससे मनुष्य समझता है उस व्रिक्ष के पास जल है परन्तु प्यासे लोग जब पेड के पास जाते हैं तो उसे वहाँ जल नहीं मिलता यह मनुष्य की आँख का धोका होता है जिसे म्रिक त्रिशना या मरीचिका कहते हैं गर्मी के दिनों में उपर की वायू ठंडी होने के कारण सघन तता भूमी को इस पर्ष करने वायू गर्म होने के कारण विरल होती है अता प्रित्वी के धरातल से जैसे जैसे हवा उपर उठती जाती है वह सघन होती जाती है व्रिक्ष की उपरी भाग से चलने वाली प्रकाश किर्णों को भूमी तक पहुँशने के लिए सगहन से विरल माध्यमें प्रवेश करना पड़ता है भिन भिन घनत्व की हवा की पड़ते समनांतर रेखांद्वारा दिखाई गई है जैसे जैसे प्रकाश की किर्णे आगे बढ़ती है आपतन कोण का मान बढ़ता जाता है एक ऐसी इस्तिती आती है जब आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से ज्यादा होता है और किरण का उसी माध्यम में पूर्ण आंत्रिक परावर्तन होता है इसी प्रकार कंक्रीट की पक्की सडकों पर भी आपने मरीचिका बनते देखा होगा आपस में चर्चा कीजिए किया कैसे होता होगा